हमारा स्वागत मुर्गे के साथ किया गया उत्राखंट पुलिस की नाकामी देफने को मिली है अभी चीज़ भोले के साथ यह चीज हुई है हम तत्काल इसमें एक तो मुकदमा पंजिकित कर रहे हैं दूसरा उस भोले के मादम से सीशी टीवी के मादम से आइडेंटी भाई कर रहे हैं एक बड़ी खबर उत्राखंट के उधम सिंग नगर से आ रहे हैं जहांके जस्पूर में भोले के भक्तों ने जाम लगा दिया तस्वीरे आप देख रहे हैं भोले के भक्तों पर कुछ अराजक तत्वों ने यहां गंदगी फेक दी थी इससे वहां मौजूद कावडिये अराजक तत्वों के सरकत ने माहौल खराब कर दिया यहां देखते ही देखते सारे कावडिये जमा हो गए कावडियों ने नादेही हाईवे को जाम कर दिया दरसली तस्वीरे उधम सिंग नगर के नादेही हाईवे की हैं जिसे जाम करते हुए प्रोटेस्ट किया गया वहीं पुलिस प्रशासन के खिलाफ विनारे बासी देखने को मिली काफी देर तक नादे ही हाईवे जाम रहा हाईवे जाम होने से जस्त्पुर के लोगों को भारी परिशानियों का सामना करना पड़ा हाईवे के दोनों और गाडियों की लंबी-लंबी कतारे लग गए पुलिस प्रशासन ने शिवभक कावडियों को मनाने के लिए 80 चोटी का जोर लगाया फिलाल शिवभक कावडिया आरूपी की गरफतारी पर अड़े हुए हैं कावडिये इतने गुस्य मिठे कि वो पुलिस प्रशासन की बात सुनने को ही तयार नहीं थे वहीं सीयो काशिपूर वंद्रा अरण्वा ने कावडियों को बहुत समझाया अपर पुलिस सधीक्ष्य काशिपूर अभैस सिंग को भी कावडियों को समझाने में पसी ने छूट गाए कामड हमारी सकुसल चल रही थी और देख रहे हैं कि आज से कामड थोड़ा सब बढ़ा भी है कामड यात्रा भी बढ़ी है दोरों तरीके से वहान भी बढ़े हैं और पैदल कामड यात्रा भी बढ़ी है तत्काल मौके पर पोलिस सुचना दी गई ती और वहां से गारी यहां से चली गई थी अभी जिस भोले के साथ यह चीज हुई है हम तदकाल इसमें एक तो मुकदमा पंजी कर रहे हैं दूसरा उस भोले के मादम से सीशी टीवी के मादम से आइडेंटिफाई कर रहे हैं और जिसने भी यह सारारत करी है हम उसके विरुप्त सक्त से सक्त कारवाई करेंगे दरसल आपको बता दें कि जस्पूर कुमाओ का प्रवेश द्वार है इसलिए कुमाओ के सभी भक्त हरी द्वार से कावड में जल लेकर यहीं से उकर गुजरते हैं आज सुबर लगबग नौ बजे किसी शरारती व्यक्ती द्वारा भोले के भक्तों के उपर आपती जिनक सामगरी के टुकडे फेक दिये गए जिसको लेकर कावडियों ने नादे ही हाईवे पर जाम लगा दिया आरोपी के खिलाफ कारवाई की मांग को लेकर कावडियों ने पुलिस प्रशासन के खिलाफ जम करनारे बाजी की कावडियों ने आरोप लगाया कहा कि जैसे ही वो उत्राखन में पहुँचे तो उनका स्वागत इस तरह से किया गया ये निंदनी है उन्होंने आरोप लगाया कि ये उत्राखन पुलिस की नाकामी है नहीं पुलिस का कहना है कि जिस गाड़ी से इस घटना को अंजाम दिया गया था यानि जो आपती जनक चीज फेकी गई थी वो गाड़ी चली गई थी जिस पर ततकाल मुकदमा पंजिकृत किया जा रहा है जिस श्यवभक्त के साथ ये खटना हुई उस श्यवभक्त के माध्यम से सिसी टीवी से उस व्यक्ती की पहचान की जा रही है बीरे रिपोर्ट राइशमारे